नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने चैनल Neetesh Pandey में।
नमस्कार साथियों, मैं romesh sir आपके अपने YouTube channel Neetesh Pandey में आप सभी भावी अध्यापक एवं अध्यापिकाओं का स्वागत करता हूं। कल से आपकी सारी क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं, चाहे साइंस हो, मैथ हो या शैक्षिक या समावेशी, सामाजिक विज्ञान, सारी क्लासेस आपको डेली दी जाएंगी। आज Shaichk_mulayakn क्रियात्मक शोध एवं नवाचार, इसमें आपको संपूर्ण पाठ्यक्रम के बारे में बताया गया है कि हर चैप्टर से कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कौन से क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, हर बार कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन सभी के बारे में अच्छी तरीके से डिस्कस कराया जाएगा, कराया गया है। अगर आप वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध करा दी जाएगी। कोई भी प्रॉब्लम, त्रुटि, समस्या होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए या हमारे टेलीग्राम में कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं थर्ड सेमेस्टर का प्रथम पेपर Shaichk_mulayakn क्रियात्मक शोध एवं नवाचार। इस विषय में देखेंगे कौन-कौन से चैप्टर पूछे गए हैं, उस चैप्टर में क्या-क्या क्वेश्चन बनकर आ रहे हैं, उन सभी के बारे में अच्छी तरीके से डिस्कस किया जाएगा। तो आज सबसे पहले संपूर्ण पाठ्यक्रम के बारे में चर्चा करेंगे। पहला चैप्टर क्या है? मापन एवं मूल्यांकन। इस चैप्टर से कई क्वेश्चन आते हैं। मापन एवं मूल्यांकन में शैक्षिक मापन एवं मूल्यांकन की अवधारणा, इसमें से शैक्षिक मापन का अर्थ, मूल्यांकन के उद्देश्य, मूल्यांकन की संकल्पना, मूल्यांकन के क्षेत्र, इन सभी से एक एक नंबर की टिप्पणी पूछी जाती है। मापन एवं मूल्यांकन बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इस चैप्टर से लगभग शॉर्ट क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। मापन का क्या अर्थ होता है, मूल्यांकन का उद्देश्य क्या होता है, कि संकल्पना बताइए, इसके क्षेत्र कौन-कौन से होते हैं, उन सभी को बताया जाएगा। फिर आगे बढ़ते हैं, मूल्यांकन की आवश्यकता एवं महत्व। इसमें मूल्यांकन की प्रशासनिक आवश्यकता, मूल्यांकन की शैक्षिक आवश्यकता, मूल्यांकन की शैक्षिक अनुसंधान में आवश्यकता, सामाजिक दृष्टिकोण से मूल्यांकन की आवश्यकता। तो इसमें इसका आवश्यकता, इसकी और इसके महत्व कौन-कौन से हैं, उन सभी को अच्छी तरीके से आपको पढ़ाया जाएगा। प्रशासनिक में क्या आवश्यकता होती है मूल्यांकन की, शैक्षिक में क्या आवश्यकता होती है मूल्यांकन की, शैक्षिक अनुसंधान में क्या आवश्यकता होती है और सामाजिक दृष्टिकोण से मूल्यांकन की क्या आवश्यकता होती है, उसके बारे में आपको अच्छी तरीके से डिस्कस कराया जाएगा।
फिर आगे बढ़ते हैं, मापन एवं मूल्यांकन में अंतर। ये क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जाता है कि मापन एवं मूल्यांकन में क्या अंतर होता है, बताइए। तो परीक्षण एवं मापन में अंतर, चाहे मापन एवं मूल्यांकन में अंतर, इसमें से क्वेश्चन पूछा ही जाता है। हर बार एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। फिर नेक्स्ट क्या है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की अवधारणा एवं महत्व। अब इसमें देखेंगे सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की अवधारणा में इसका क्या महत्व होता है। व्यापक मूल्यांकन, दक्षता आधारित मूल्यांकन, सतत मूल्यांकन एवं महत्व, सतत मूल्यांकन की कार्य प्रणाली एवं सोपान। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में इतने सारे मूल्यांकन आपको देखने को मिलेंगे। फिर नेक्स्ट क्या आता है, मूल्यांकन के पक्ष। कौन कौन से पक्ष होते हैं? संज्ञानात्मक, कॉग्निटिव। संज्ञानात्मक में ज्ञान, बोध, अनुप्रयोग या व्यवहारिकता, विश्लेषण, संश्लेषण एवं मूल्यांकन, इतना कुछ पढ़ने को मिलेगा आपको। फिर आता है भावात्मक, अफेक्टिव। भावात-, भावात्मक में आपको ग्रहण करना या ध्यान देना, अनुक्रिया करना, मूल्य आंकना, संगठन, मूल्य द्वारा विशिष्टीकरण। फिर नेक्स्ट क्या आता है, कौशलात्मक। इसमें कौशलात्मक एवं व्यवहारात्मक कह सकते हैं। इसमें सामाजिक कौशल, यांत्रिक कौशल, गणितीय कौशल और भाषाई कौशल। कौन कौन से कौशल हैं? सामाजिक, गणितीय, यांत्रिक और भाषाई कौशल। ये सारे कौशल आपको पढ़ाए जाएंगे। फिर क्या आता है, उत्तेजना, क्रियान्वयन, नियंत्रण, समायोजन, स्वाभाविकरण, मूल्यांकन, सॉरी उत्तेजना, क्रियान्वयन, नियंत्रण, समायोजन, स्वाभाविकरण, ये सारे टॉपिक आपको इसी के अंतर्गत पढ़ाए जाएंगे। मूल्यांकन के पक्ष के अंतर्गत ही ये सारे टॉपिक पढ़ाए जाएंगे। मूल्यांकन के पक्ष में संज्ञानात्मक, भावात्मक और कौशलात्मक, उसके बाद उत्तेजना, क्रियान्वयन, नियंत्रण, समायोजन, स्वाभाविकरण। फिर नेक्स्ट आता है मूल्यांकन के प्रकार। इसमें आपको मौखिक परीक्षा, कैसे आप मूल्यांकन करते हैं किसी का, मौखिक के द्वारा, लिखित परीक्षा, साक्षात्कार या निरीक्षण या अवलोकन या प्रायोगिक, रचनात्मक मूल्यांकन, आकलित मूल्यांकन, इतने टाइप से आप मूल्यांकन किसी का करते हैं। समझ में आया? फिर नेक्स्ट आपको पढ़ने को मिलेगा उत्तम परीक्षण मूल्यांकन की विशेषताएं, शिक्षण अधिगम और मूल्यांकन का संबंध। उत्तम परीक्षण मूल्यांकन की मतलब विशेषताएं, शिक्षण अधिगम और मूल्यांकन का संबंध। फिर नेक्स्ट आता है प्रश्न निर्माण प्रक्रिया। प्रश्न निर्माण प्रक्रिया से एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है, हर हाल में पूछा जाता है। योजना निर्माण क्या होता है? ब्लूप्रिंट, संपादन तथा अंक निर्धारण। प्रश्न निर्माण की प्रक्रिया में एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, योजना निर्माण या ब्लूप्रिंट संपादन से। प्रश्नों के प्रकार बताए जाएंगे आपको, कैसे कैसे प्रश्न आते हैं, वस्तुनिष्ठ, अति लघु, लघु उत्तरी, दीर्घ उत्तरी। फिर शैक्षिक उद्देश्यों के अनुसार प्रश्नों के पक्ष कौन कौन से होते हैं? ज्ञान, बोध, अनुप्रयोग और कौशल। फिर आगे बढ़ते हैं, मूल्यांकन अभिलेखीकरण, उसमें आपको संज्ञानात्मक तथा संज्ञान सहगामी पक्ष मिलेंगे। फिर सतत, मासिक, अर्धवार्षिक एवं वार्षिक मूल्यांकन, पुनर्बलन, ये आपने पढ़ा होगा। मूल्यांकन अभिलेखीकरण में आपको सतत, मासिक, वार्षिक, अर्धवार्षिक मूल्यांकन आपको देखने को मिलेगा। फिर नेक्स्ट चैप्टर क्या आपको मिलेगा? निदानात्मक परीक्षण एवं उपचारात्मक शिक्षण। निदानात्मक परीक्षण एवं उपचारात्मक शिक्षण। फिर नेक्स्ट क्या है? क्रियात्मक शोध। क्रियात्मक शोध में आपको क्या देखने को मिलेगा? शोध के प्रकार, उसका अर्थ, उसका क्या उद्देश्य होता है, उसकी क्या आवश्यकता होती है और उसका महत्व। इससे भी क्वेश्चन आपको हर हाल में हर पेपर में मिलता है, चाहे वो सीटेट हो, हर जगह पर आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसका अर्थ क्या होता है, इसका प्रकार क्या होता है, इसका उद्देश्य, इसकी आवश्यकता, इसके महत्व पर प्रकाश डालिए। एक नंबर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके क्षेत्र कौन-कौन से होते हैं उसके बारे में आपको बताया जाएगा। क्रियात्मक शोध के चरण कौन-कौन से होते हैं उसका प्रारूप निर्माण भी बताया जाएगा। इसके क्रियात्मक शोध उपकरण निर्माण, क्रियात्मक शोध का संपादन, अभिलेखीकरण, इससे आपको इतने सारे टॉपिक पढ़ने को मिलेंगे। फिर नेक्स्ट क्या है? शैक्षिक नवाचार। शैक्षिक नवाचार में आपको शिक्षा में नवाचार का क्या अर्थ होता है, इसकी आवश्यकता क्या होती है, इसका महत्व क्या होता है। शैक्षिक नवाचार के परिवेश के संसाधनों के क्षेत्र कौन-कौन से होते हैं, शिक्षण अधिगम के सुधार हेतु स्थानीय समुदाय, पहचान और उनका उपयोग कर मूल्यांकन, इसके अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा। प्रार्थना स्थल की गतिविधि आपको पढ़ने को मिलेगी, क्या-क्या गतिविधियां होती हैं, पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप कौन-कौन से होते हैं, सामुदायिक सहभागिता कैसी क्या है, सामुदायिक सहभागिता में क्या-क्या होता है, विद्यालय प्रबंधन में क्या जरूरत पड़ता है, विषयगत कक्षा शिक्षण, समसामयिकी, दृष्टांत, लैब एरिया, इन सभी से एक नए क्वेश्चन आपको पूछने को मिल जाता है, देखने को मिलेगा कि किससे क्वेश्चन आपके बन रहे हैं। सामुदायिक सहभागिता, पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप, प्रार्थना स्थल की गतिविधि, विद्यालय प्रबंधन, विषयगत कक्षा शिक्षण, समसामयिकी, दृष्टांत, लैब एरिया, इन सभी से कुछ न कुछ क्वेश्चन आपको हर हाल में पूछे जाते हैं।
ये आपका पूरा सिलेबस था, इतना सिलेबस आपके साथ डिस्कस कराया जाएगा, हर चैप्टर को अच्छी तरीके से पढ़ाया जाएगा। कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, कौन कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे, उन सभी के बारे में अच्छी तरीके से चर्चा की जाएगी। हैंड रिटन नोट्स के साथ आपको पीडीएफ भी उपलब्ध करा दी जाती है। कोई भी कहीं भी प्रॉब्लम आपको आ रही, कोई क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा है, कोई हेडिंग नहीं समझ में आ रही, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए, तुरंत आपको उसका सोल्यूशन दिया जाएगा। अगर आप वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।